हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आई होप आप लोग ठीक होंगे। न्यू टिप्स न्यू हैक के साथ आ गए हैं फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, बहुत ही कमाल का टिप्स एंड tricks लेकर आई हूँ रोज़ की तरह। तो फ्रेंड्स, पहला टिप्स है कुछ इस तरीके से हैंकी से लेकर। हैंकी तो सभी लोग को रखना पसंद है और सभी लोग रखते हैं, कहीं पे भी जाते हैं तो हैंकी तो साथ में ही होता है। फ्रेंड्स, पहला टिप्स है कुछ हैंकी से लेकर। आ, हमारे चैनल पर आप न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। यहाँ पे देखिए हैंकी को जैसे हम कहीं पे भी जाते हैं बाहर, जैसे हम आपको बताएं कि हैंकी तो सभी लोग रखते हैं, बच्चे से लेकर बड़े लो-, बड़े लोग। तो फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है, जैसे हैंकी हम इस तरीके से लेकर जाते हैं मार्केट कहीं पे भी, तो अक्सर हम इसे भूल जाते हैं क्योंकि हाथ में रखते हैं और ये कहीं पे भी छूट जाता है। तो ये बहुत ही बढ़िया टिप्स बता रही हूँ फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही काम का है। तो यहाँ पे देखिए हमें लेना है सेफ्टी पिन इस तरीके से और हैंकी में हमें इस तरीके से लगा देना है। अब तो हम सेफ्टी पिन लगा दिए हैंकी में। अब यहाँ पे जो है हम जो भी चूड़ी पहने हैं इस तरीके से उसमें टच कर लेंगे और फिर कहीं पे भी जाएंगे तो हाथ में इस तरीके से रख कर जा सकते हैं। और कहीं पे भी खाने के लिए जैसे कि गए बैठे तो वहाँ पे अक्सर क्या होता है, हम लोग जब चलते हैं तो हैंकी छूट जाता है या फिर कहीं पे भी यूज किए वहाँ पे बैठे तो छूट जाता है। इस tips के थ्रू आप कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, किस कोने से मेरे वीडियो को वॉच कर रहे हैं ज़रूर बताइएगा। अब तो दीपावली नज़दीक आ गई है और सभी लोग दीपावली में दिया तो सभी लोग जलाते हैं ना। तो आज जो हम tips बताने जा रहे हैं फ्रेंड्स कि हाँ, आज हम पाउडर से दिया किस तरीके से जलाएंगे, आप लोग ज़रूर देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें करना क्या है, जैसे कि इस तरीके से मिट्टी के दिया तो सभी लोग लाते हैं ना, कितने लोग डिजाइन वाले लाते हैं, कितने लोग ऐसे सिंपल में भी ले आते हैं। तो ऐसे हमारे घर पे सिंपल सा रखा हुआ था तो हम आप लोग के साथ शेयर किए हैं। तो देखिए पहले हम जब भी दिया इस तरीके से लाते हैं तो हमें क्या करना है, जैसे कि हमें तेल नहीं डालना है, जैसे हम अभी आप लोग को बता रहे हैं फ्रेंड्स, हमें पहले इसमें डालना है पानी। पानी में हम एक बर्तन इस तरीके से लेंगे और इस तरीके से पानी में सारे दिए को हम डाल देंगे। तो जितना भी दिया आप मंगाए हैं वो सारे दिए मिट्टी का आप पानी में डाल दें। इस तरीके से पानी में डालने के बाद अब हमें इसको थोड़ा पाँच मिनट के लिए, हमें जब नया दिया रहता है ना तो पाँच मिनट में ये सूख जाता है। तो फ्रेंड्स, इसे सूखने में भी देर नहीं लगता है, ये बहुत जल्दी सूख जाता है। तो अब हमें इसमें क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे जो है ना ये दिया जैसे कितने लोग जलाते हैं तो ज़्यादा तेल लगता है और बार-बार बुझ जाता है। तो देखिए इस tips के थ्रू आप दिया जलाते हैं ना तो बहुत ही अच्छे से दिया जलेगा। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे देना है थोड़ा सा टेलकम पाउडर।
आपके घर में जो भी पाउडर है आप खुशबू वाला पाउडर डालिए दिए में। अब हम दिए में इस तरीके से पाउडर डाल दिए हैं। अब इसको हमें थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मिक्स कर दिए हैं कुछ इस तरीके से। तो अब आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स कि हम दिए मे पाउडर जो डाले हैं तो उसे हमें किस तरीके से जलाएंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग देखिए, बने रहिए इस वीडियो में। यहाँ पे हमें करना क्या है, तो यहाँ पे हम दिए में पाउडर डाले हैं इसलिए कि जैसे कि दिए में छोटे-छोटे छेद होता है, ठीक है, तो उस छेद में जो है सारा तेल अंदर चला जाता है। और जब हम पाउडर डाल दिए हैं तो ये छेद जो जितने हैं वो सारे बंद हो गए हैं। अब हम जो भी तेल डालेंगे वो इस तरीके से दिए में ही रहेगा। अब हमें क्या करना है, जैसे कि जो भी आप तेल यूज करते हैं, तिल का, सरसों तेल, तिल का तेल बहुत, जैसे सरसों का तेल जो होता है ना, आप जो भी देकर जलाते हैं आप जला सकते हैं, जैसे घी हो गया। तो आप इस तरीके से जब भी दिए में बाती कर लिए हैं, उसके बाद हमें लेना है नेल पेंट। तो फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे ये नेल पेंट लगाने से क्या होगा, तो फ्रेंड्स देखिए ये नेल पेंट लगाने से ये होगा ना कि जब भी आप कभी देखे होंगे, जैसे कि देखिए पहले तो हम नेल पेंट इस तरीके से लगा दिए हैं, जैसे कि नाखून पे हम हल्के हल्के लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हम लगाए हैं। अब इस दिए को हम जला लिए हैं तो देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमारा दिया जल गया है। और फिर देखिए जैसे कि हवा भी चलेगा और फिर कुछ भी, तो ये हमारा दिया अच्छे से जलता रहेगा, ये बुझेगा नहीं और बहुत देर तक इस तरीके से दिए जलते रहता है। तो फ्रेंड्स आप दिवाली मनाइए बहुत ही और बचत कीजिए, है ना, क्योंकि दिवाली आ ही रहा है। तो फ्रेंड्स आप लोग इस tips के थ्रू आप लोग दिए जलाइए और बचत ही बचत कीजिए, है ना। थोड़ा सा दिया में आप घंटों जला सकते हैं इस तरीके से। आप दिया थोड़ा सा तेल में, ज़्यादा तेल भी देने का ज़रूरत नहीं है। तो ये वीडियो आप, ये tips आप लोग को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पे है कढ़ी के पत्ते से लेकर, तो यहाँ पे फ्रेंड्स अक्सर क्या होता है, कढ़ी के पत्ते तो अक्सर सभी के घर में नहीं होता है। अब हमें कोई कितने लोग तो लगाते हैं और कितने लोग मार्केट से लेकर आते हैं। तो अक्सर क्या होता है, पहले तो हम कढ़ी के पत्ते लाते हैं, इस तरीके से धो लेते हैं, धोने के बाद इसको सुखा लेते हैं। अब इसको स्टोर किस तरीके से करना है, जैसे कि देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम रखते हैं तो हमारा कढ़ी के पत्ता जो है एक दो दिन के बाद ख़राब होने लगता है। तो हमें इसको बहुत दिन तक स्टोर करना है, क्योंकि मार्केट से हम एक बार लेकर आ जाते हैं तो कढ़ी के पत्ता हमें रखना भी होता है, सारी चीज़ में यूज करना है, है ना। कढ़ी के पत्ता बहुत ही फ़ायदा करते हैं सर यहाँ पे। तो हमें देखिए क्या करना है, इसको धो लेना है, धोने के बाद इसको थोड़ा सा सुखा लेना है, धूप में नहीं, छाँव में ही रखकर। और देखिए जब भी हम पत्ते को इस तरीके से तोड़ते हैं, इस तरीके से लेना है कद्दूकस और फंसाकर इसको इस तरीके से खींच लेंगे तो बहुत सारे कढ़ी के पत्ता एक साथ हमारा अलग हो जाएगा। अब स्टोर करना है इस तरीके से कांच की बोतल में। तो कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर।